नमस्कार मित्रो आशा करते हैं आप सभी लोग सब्सक्त होंगे परसंद नोगे आपने-कार्यों मैं बीस्त होगे मित्रो पू हम्हं की जोगों से हमारा विनमर अनुलोध है कि ट्रपया वीडियो को फूरी तरह से देखें इसके परके ना देखें या एक मिनट की वीडियो को आप लोग दस से करें देखते हैं उससे इंप्रेशन खराब होती हैं अगर आपके पास समयना हुगा करें तो फिलीज आप वीडियो को मत देखें आप सभी से हमारा ये बहुत बिनमरता पूर्वक अन्रो क्योंकि एक वीडियो बनाने में बड़ी मिनत पड़ती है और आप उसको दस से करें देख करके जब इंप्रेशन खराब कर देती हैं तो बड़ा कश्ट होता है क्योंकि यूट्यूब सारे चीज़ों को जो है इस पस्त पता देता है कि आपकी साथ में क्या हुआ है आपका सुब कामना है भगवान आप सभी लोगों को कल्यान करें आपके जीवन में हमेशा सुपता बनी रहे तो मित्रो हमारे यहां भी हन्मान जैनती बहुत भव्य जिब्य रूप्स के मनाई गई आप लोग बने रहे हमारे साथ और देखे हन्मान जैनती के कुछ विशेश पल रक्तों के द्वारा सुंदर कान का पाट किया गया और प्रसाथ प्रत्रान का भी तारकर्म रखा गया यह मन्दिर बहुत प्राजीन है लगबर बचाथ साल की तो मेरी ही उम्र है और जब मैंने अपनी बच्पन में इसको बहुत छोटे से मन्दिर के रूप में देखा है यह मन्दिर के सिज़िके सिप्रा यहां पर मिठ्व जया पर मंदल के द्वारा मंदाली का कार्क्रम रखा गया कभी हनमान बक्तों के द्वारा मंदारा रहां किया गया और यहां पर अच्छी खासी भीडे देखने को मिली सभी को उसका था कि आज हनमान जैनती का प्रसाद हमें जहन करना है आप देख सकते हैं यहां पर सभी बल्ग के व्यत्ति एकत्रित हुए है और वागवान के भंडारे का प्रसाद जहां कर रहे हैं अभी हम आपको दिखाते हैं हमारे यहां जो सभा यास्ता निकाली गई बहुत अब इत्रे फुरूस में थी जिसमें उसको बाद देखते ही बनती थी यह देखिए यह जुलूस मुख्ध मार्ग पर है और काफी जुलूस आंगे भी निकल गया लगबग 40-30 सा इसी प्रकार से सजाए गए हैं आप देख सकते हैं इस सभी में लगबग 81 सजावत है यह उपर जो फोटो लगाई गई है वह ही भिन है बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मित्रों को आप लोग मेरे वीडियो में मेरे साथ बने रहे आपको यह वीडियो कैसा लगा ट्रपिय अपने कमेंट के मांद जंखी में ज़ैरू बतलाएं क्योंकि आप सभी लोगों के एक कमेंट से हमारा बहुत अधिक मनुवल बाड़ता है और आप लोगों के एक बार इग्नोर करने से मनुवल तूट भी जाता है इसलिए आप सबसे अन्रोध है तब कि आप हमारे वीडियो के बारे में हमें अपनी राइजे रूप बताएं आप सभी का है रशित निवाद है नमस्कार